HAMIRPUR जिला के खास गलोड में पिछले सात दिनों से चली आई शहीद रोहिन ठाकुर क्रिकेट प्रतियोगिता का आज विधिवत समापन हो गया। फाइनल मुकाबले में काफी संख्या में मैदान पर दर्शक मौजूद रहे। प्रतियोगिता के समापन समारोह में मुख्य अतिथि पूर्व में कांगड़ा बैंक के निदेशक अनिल वर्मा को आयोजकों ने सम्मानित किया। फाइनल मुकाबला खास गलोड और सरेडी की युवा टीम के बीच हुआ, जिसमें सरेडी की टीम ने खास गलोड को इकसठ रनों से पटकनी दे दी। फाइनल मुकाबले में सरेडी की टीम ने निर्धारित 15 ओवर में 141 रन बनाए, जिसमें मुकेश कुमार ने 50 रनों का अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया और मैन ऑफ द मैच चुने गए। दूसरी पारी में खेलते हुए खास गलोड की टीम ने मात्र 80 रन ही बना सकी और इकसठ रनों से सरेडी की टीम ने शहीद रोहिन ठाकुर क्रिकेट प्रतियोगिता की ट्रॉफी पर अपना कब्जा जमा लिया। मुख्य अतिथि अनिल वर्मा ने युवा मंडल को अपनी तरफ से इकसठ सौ रुपये की राशि भी भेंट की। उन्होंने युवाओं से खेल में रुचि लेने व नशों से दूरी बनाए रखने की सीख दी। मुख्य अतिथि अनिल वर्मा व उप प्रधान संजीव शर्मा ने सरेडी की टीम को ग्यारह हजार रुपये का चेक व ट्रॉफी भेंट की और रनर अप रही खास गलोड की टीम को ट्रॉफी व इकसठ सौ रुपये की राशि से संतोष करना पड़ा। इस मौके पर उप प्रधान संजीव शर्मा ने कहा कि अगली बार इस प्रतियोगिता को और भी भव्य तरीके से आयोजित किया जाएगा।